नमस्कार, मैं हूं नम्रता पाराशर। आप देख रहे हैं BVM का ख़बर चौबीस। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि त्योहारों के सीजन नज़दीक आ रहा है, ऐसे में घपले घोटाले का दौर भी जारी है। इसी क्रम में हरियाणा में सीएम फ्लाइंग एक्टिवेट है और फूड सप्लाई विभाग के साथ मिलकर रोजाना कार्यवाही कर रही है। इसी क्रम में ताज़ा मामला सामने आया है, जहां राशन डिपो पर रिकॉर्ड के अनुसार अनाज नहीं मिला, बल्कि एक और दूसरी दुकान पर संदेहजनक अनाज रखा हुआ था, जिसकी वेरिफिकेशन की जाएगी और एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट पाए जाने के तहत मामला दर्ज होगा। बल्लभगढ़ में गुप्त सूचना के आधार पर सीएम फ्लाइंग दस्ते ने फूड सप्लाई विभाग ने दो राशन डिपो पर छापा मारा, जहां रिकॉर्ड के अनुसार एक राशन डिपो पर छह क्विंटल तो दूसरे राशन डिपो पर दस क्विंटल अनाज मिलना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहीं एक दूसरी दुकान पर हरिओम नाम का एक राशन बोर्ड लगा हुआ था। पूछने पर दुकान मालिक कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया, जिसके बाद ए सी पी राजेश शेषी ने बताया कि इस क्रम में उसके खिलाफ एफ I R दर्ज की जा रही है, बाकी कार्यवाही भी अमल में लाई जाएगी। इसमें एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के तहत मामला दर्ज होगा। वहीं इस हरिओम नाम की दुकान पर एक सौ छिहत्तर क्विंटल गेहूं मिला है, जिसका वेरिफिकेशन भी होगा।
ये है तो यहाँ पे ये दो राशन डिपो एक साथ हैं और इसमें तीसरा एक बोर्ड और रखा मिला है, हरिओम नाम से कोई बोर्ड है। तो इनमें तो एक में लगभग दस क्विंटल का, एक में छः क्विंटल का, जो क्योंकि जो फूड सप्लाई के जो अधिकारी आए हैं उनने जो अपना पोर्टल पे चेक किया है तो वो उतना इनके पास अवेलेबल होना चाहिए था जो नहीं मिला। परंतु जो दूसरा जो एक हरिओम के नाम का जो बोर्ड मिला है, उस हरिओम के बोर्ड के मुताबिक उस अगर वो डिपो ये मना कर रहे हैं हमारे पास नहीं है, पर बोर्ड यहाँ क्यों है, ये कह रहे हैं जी कोई किसी रिश्तेदार रख गया कोई, पर वो वेरीफाई हो जाएगा। उसमें एक सौ छिहत्तर क्विंटल गेहूँ मतलब होना चाहिए, जो कहाँ है वो, क्योंकि ये फूड सप्लाई वाले बताएंगे कि कहाँ पे एक सौ छिहत्तर क्विंटल गेहूँ कैसे रह सकता है। तो इसमें अभी एफ I R दर्ज कर रहे हैं क्योंकि एम्बेजलमेंट के है वो सात दस पचपन की फूड एंड सप्लाई वाले ही दर्ज करेंगे। तो बाकी दो जगह भी वो रेड चल रही है, वहाँ का अभी पता चलेगा डिटेल थोड़ी देर में। एफ I R दर्ज होती है जी, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट की एफ I R दर्ज होती है और एफ I R होने के बाद जो भी मतलब इन्वेस्टिगेशन होगी, जो लीगल एक्शन है उसी हिसाब से लिया जाएगा।
सर, जिस तरह से ये डिपो धारक, राशन डिपो धारक गरीब लोगों का राशन खाते हैं, उनके लिए क्या कुछ आपकी चेतावनी या संदेश है?
देखो, ये मेरे ख्याल से आज हमारा चौबीस या पच्चीस डिपो पिछले चार महीने में हमने चेक किए हैं और चार या पांच डिपो ऐसे मिले हैं जिनमें ठीक मिला है, बाकी सब पे एफ I R दर्ज हुई है। तो इसमें एक तो डिपो भी जब्त होता ही है निश्चित रूप से, और आपके खिलाफ एक्शन होगा, आप सज़ा भी हो सकते हो क्रिमिनल कोर्ट से। तो बाकी जो जो डिपार्टमेंटल एक्शन है, जो फूड एंड सप्लाई करती है, वो वही बता पाएंगे, तो सारा काम होता है।
सर, एक जो डिपो है यहाँ पर, जो अलीगढ़ का रहने वाला बंदा है वो चला रहा है यहाँ पे, ऐसी कुछ सूचना है?
हाँ, एक हरिओम नाम का एक बोर्ड मिला है, तो ये जो यहाँ वाले जो डिपो धारक हैं ये बता रहे हैं कि जी वो कोई रख गया, वो अलीगढ़ का रहने वाला है, यहाँ कहीं डिपो चलाता है। पहले बाहर के स्टेट्स को भी देते थे, डिपो होल्डर्स होते थे, तो वो फूड एंड सप्लाई का रिव्यू है वो हम हालांकि एफ I R में मेंशन करवा रहे हैं कि यहाँ बोर्ड मिला है और उस मशीन में उसके इतने क्विंटल गेहूँ दिखा भी रहा है।
चलिए रुक करेंगे अगली खबर की ओर। फरीदाबाद में इन दिनों लगातार सी एम फ्लाइंग की टीम की तरफ से बड़ी कार्यवाही की जा रही है। बता दें कि बीते दिनों भी फरीदाबाद सी एम फ्लाइंग की टीम ने कई डिपो होल्डर पर भी कार्यवाही की है। वहीं सूचना के आधार पर दिल्ली से आगरा जा रहे ट्रक को सी एम फ्लाइंग की टीम ने पकड़ा, जिसके बाद उसके बिल चेक करने पर जी एस टी चोरी का मामला सामने आया। फिलहाल मौके पर संबंधित विभाग के अधिकारी को बुलाकर ट्रक और सामान मालिक के खिलाफ कार्यवाही शुरू कर दी गई है। फरीदाबाद में लगातार सी एम फ्लाइंग की टीम एक्टिवेट नजर आ रही है। लगातार सी एम फ्लाइंग की टीम की तरफ से कभी डिपो होल्डर तो कभी नवजात की खरीद फरोख्त करने वाले गिरोह पर कार्यवाही की जा रही है। इसी कड़ी में सी एम फ्लाइंग की टीम की ओर से एक बड़ी कार्यवाही को अंजाम दिया गया, जिसमें सूचना के आधार पर सी एम फ्लाइंग की टीम ने दिल्ली से आगरा परचून का सामान ले जा रहे ट्रक को रुकवा कर उसका बिल चेक किए, जिसमें जी एस टी चोरी का संदेह होने पर मौके पर जी एस टी विभाग के अधिकारी को बुलाया और ट्रक को सीकरी चौक पुलिस के हवाले कर दिया गया। वहीं जानकारी देते हुए सी एम फ्लाइंग के डी एस पी राजेश चेची ने बताया कि उन्हें गुप्त सूत्रों से सूचना मिली थी कि एक ट्रक में परचून का सामान जो कि दिल्ली से आगरा जा रहा है, उसके बिल में जी एस टी की चोरी है, जिसके आधार पर टीम गठित की गई और सीकरी चौक के समीप ट्रक को पकड़ा गया। इसके बाद सामान के बिल को चेक किया गया तो वास्तव में ही जी एस टी चोरी का मामला सामने आया, जिसके बाद मौके पर संबंधित विभाग के अधिकारियों को बुलाकर और ट्रक मालिक और सामान के मालिक के खिलाफ आगामी कार्यवाही शुरू कर दी है। वहीं कैंटर चालक से जब इस सामान और बिल के बारे में बातचीत की गई तो उसने बताया कि उसके उसे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। उसे ट्रांसपोर्ट की तरफ से ये सामान आगरा ले जाने के लिए किराया मिला था, जिसे दिल्ली से आगरा ले जा जा रहा था और फिलहाल इसके अलावा उसे इस मामले के बारे में कोई जानकारी नहीं है।
नाइट में सी एम फ्लाइंग फरीदाबाद को एक गुप्त सूचना मिली थी कि दिल्ली से उत्तर प्रदेश की तरफ जाने वाले कुछ ट्रक्स में जी एस टी चोरी का माल होने की संभावना है। इस आधार पर सीकरी चौकी पे जो है ना, जब चेकिंग की गई संबंधित विभाग के साथ, तो वहाँ पे एक ट्रक रोका गया, तो उसमें संभावना है कि जी एस टी चोरी के कुछ माल हैं, तो उसमें जो ए ई टी ओ जो जी एस टी हैं उन्होंने उसका चालान कर दिया है और उसको पार्क कर दिया गया है वहाँ यार्ड में। अब उसका प्रॉपर टीम बनेगी और उसको चेकिंग की जाएगी और जो भी नियमानुसार कार्रवाई उसके बाद जी एस टी विभाग, कराधान विभाग जो है वो करेगा।
चलिए बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। फरीदाबाद के नामी सोसाइटी बी पी टी पी के खिलाफ खुद सोसाइटी के लोगों ने ही जोरदार प्रदर्शन किया है। बी पी टी पी सोसाइटी और बिल्डर की पोल खोल दी गई है। दरअसल आपको बता दें कि बी पी टी पी सोसाइटी में रहने वाले लोगों का बिल्डर पर आरोप है कि उसके द्वारा बी पी टी पी सोसाइटी में प्लॉट और फ्लैट लेने के नाम पर मोटी रकम वसूली थी, परंतु बात करें अगर मूलभूत सुविधाओं की तो सोसाइटी के अंदर कोई भी मूलभूत सुविधा नहीं है। हालांकि बिल्डर ने सभी लोगों से मूलभूत सुविधा देने के नाम पर पहले ही मोटी रकम वसूल कर ली है। तस्वीरों में दिखाई दे रहा है नज़ारा फरीदाबाद के बी पी टी पी सोसाइटी का है, जहां पर सोसाइटी में रहने वाले लोग अपनी सोसाइटी के बिल्डर से काफ़ी नाराज़ हैं। इसी को लेकर सोसाइटी के लोगों ने बिल्डर के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। दरअसल आपको बता दें कि लोगों का आरोप है कि बी पी टी पी सोसाइटी में प्लॉट और सुख सुविधा देने के नाम पर बिल्डर ने उनसे मोटी रकम वसूली है। बावजूद इसके सोसाइटी के अंदर उन्होंने कोई भी उन्हें कोई भी मूलभूत सुविधा नहीं मिल रही है, चाहे बिजली की बात की जाए, चाहे सीवर की, चाहे पानी की बात की जाए या फिर सोसाइटी की तमाम दावे किए जाएं, लेकिन सोसाइटी के बिल्डर द्वारा किए गए ये सारे वादे झूठे साबित हो रहे हैं। इसमें से कोई भी दावा धरातल पर नज़र नहीं आ रहा है। वहीं सोसाइटी में रहने वाले लोगों ने बताया कि वो पिछले चौबीस दिनों से लगातार बिल्डर के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं इस प्रदर्शन का समर्थन करने पहुंचे युवा आगाज के पदाधिकारियों का कहना है कि फरीदाबाद में सोसाइटी के नाम पर लोगों से अवैध वसूली की जा रही है। ना तो कोई भी धरातल पर उन्हें सुख सुविधाएं मौजूद है और ना ही बिल्डर की तरफ से कोई सिक्योरिटी दी जा रही है। ऐसे में सोसाइटी के नाम पर लोगों से मोटी मोटी रकम वसूल ली जाती है। इसी को लेकर युवा आगाज की तरफ से भी प्रदर्शन का समर्थन किया जा रहा है।
चोर है, चोर है, बी पी टी पी चोर है, चोर है, चोर है, बी पी टी पी चोर है, चोर है।
जो बिल्डर है काबुल चावला, और जो उसने फ्लैट काटे हैं, जो भी सोसाइटी काटी है, देखिए बिजली के नाम पर कई गुना बिजली कर वसूला जा रहा है उनसे। बिजली के नाम पर पूरी, मैं ये कहूँ कि एक तानाशाही चला रखी है, जहाँ पाँच छः रुपये यूनिट बिजली सरकार देती है, उसी बिजली को ये तीस तीस यूनिट बिजली ले रहे हैं। पानी के नाम पर ये लूटा जा रहा है, पार्क के नाम पर लूटा गया। और सबसे बात है, जब इन्होंने फ्लैट बेचे थे, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ, जब इन्होंने फ्लैट बेचे तो कहा था कि हम इनको क्लब देंगे। क्लबों के नाम पर लोगों से, जो सोसाइटी वासी से, उनसे ढाई सौ करोड़ रुपए वसूले गए, जबकि अभी तक किसी भी सोसाइटी में क्लब नहीं है। तो इनसे तरह तरह के बहुत सारे मुद्दे, पार्क है, बिजली है, सीवर है और सो गार्ड है, इनके नाम से अंधेर गर्दी मचा रखी है। अंधेर गर्दी का मतलब है अवैध वसूली की जा रही है, जिसके खिलाफ हम इन बी पी टी पी के खिलाफ आज हमने समर्थन किया है।
दिए गए, अभी तक बिजली का कनेक्शन नहीं दिया गया, सीवर का कनेक्शन नहीं दिया गया, उनको मूलभूत सुविधाएं नहीं दी गई, ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट नहीं दिया गया, ना हम बैंकों से लोन ले पाए ना कुछ कर पाए। तो इसलिए बी पी टी पी के खिलाफ ये प्रदर्शन जन्म ले गया। यहाँ एक बात एक सोसाइटी के नहीं है, पूरा जो ग्रेटर फरीदाबाद में जितनी सोसाइटियाँ हैं, ना इनको सड़कें मिल रही हैं, ना इनको पीने का पानी मिल रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर कुछ नहीं मिल रहा और करोड़ों अरबों रुपया शासन प्रशासन ने एक्सटर्नल डेवलपमेंट चार्जेस लिए हैं। तो हमारा शासन प्रशासन से, सरकार से यही गुहार लगा रहे हैं कि आप इतने अरबों रुपया एक्सटर्नल डेवलपमेंट चार्जेस का लिया, आज ग्रेटर फरीदाबाद का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा करे और जो लोग बिल्डर डेवलपर जनता को मूलभूत सुविधाएं नहीं दे रहे हैं उनके उनमें संज्ञान ले, उनके लाइसेंस रद्द करे। अगर वो गलत कर रहे हैं तो अगर अच्छा कर रहे हैं तो उनको शाबाश करे, और गलत कर रहे हैं तो उनके आने वाले टाइम में और जो नए लाइसेंस देने हैं वो पर प्रतिबंध लगाए। तो हमारे एक ही वो है। और दूसरा आप मीडिया के माध्यम से कहना चाहता हूँ, अगर ये नहीं मांगे मानी गई तो हमारा बी पी टी पी ग्रेटर फरीदाबाद, पूरा फरीदाबाद, हजारों हजार लोग दिल्ली की तरफ जाके अपनी आवाज़ को बुलंद करेगा। शासन प्रशासन और ये जो बी पी टी पी है इसको मांगे मानने पर।
चलिए बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। तिगांव के विधायक राजेश नागर ने तिगांव के कार्यालय पर रोजगार मेले का आयोजन किया। इस मौके पर विधायक ने रिबन काट कर रोजगार मेले का शुभारंभ किया। इस मेले में सैकड़ों की तादाद में युवाओं ने अपना इंटरव्यू दिया, जिसके बाद कंपनी के सिलेक्शन पर युवाओं को रोजगार दिया गया। कार्यालय पर एक ही छत के नीचे करीब तीस कंपनियों ने रोजगार मेले में अपनी उपस्थिति दी और शिक्षित वर्ग के योग्य युवाओं को रोजगार भी दिया। इस मौके पर युवाओं में भी काफ़ी खुशी देखने को मिली। तस्वीरों में साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि ये नज़ारा विधायक राजेश नागर के तिगांव कार्यालय का है, जहां पर विधायक ने रिबन काट कर रोजगार मेले का आयोजन का शुभारंभ किया। इस मेले में एक ही छत के नीचे करीब तीस कंपनियों ने भाग लिया। सैकड़ों की तादाद में दिखाई दे रहे युवाओं ने इस मेले का लाभ उठाया। इस मौके पर विधायक ने बताया कि क्षेत्र में इस तरह के मेले आए दिन लग, लगाते रहने चाहिए ताकि कोई भी युवा बेरोजगार न रहे, क्योंकि अगर युवा मजबूत और शिक्षित होगा तो देश अपने आप ही मजबूत रहेगा।
रोजगार मेले हम बहुत पहले भी कई जगह लगा चुके हैं और बहुत ही बहुत सारे बच्चों को, युवाओं को, बेरोजगारों को हमने जॉब भी दिलाई है और उसी तहत आज एक इस तरह का एक रोजगार मेला हमने यहाँ लगाया है।
कौन कौन सी कंपनी आई, कितने लोगों को रोजगार मिला है?
इसमें एयरटेल है, वोडाफोन है, सैमसंग है और बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनी है जो डी मार्क है, डी मार्ट है और बहुत सारी कंपनी है जिन्हों जो जिनके अधिकारी और जिनके लोग यहाँ पर आकर लोग उनके इंटरव्यूज़ और उनके लिए बुला रहे हैं और उनके रिज्यूम्स ले रहे हैं।
अगर शुरुआती पैकेज की बात करें तो एक दसवीं क्लास के युवा के लिए कितने रुपए का पैकेज तय किया गया है?
बारह बारह से पंद्रह हज़ार के करीब है और उससे जा जो ज़्यादा ट्वेल्थ है या उससे ऊपर है तो उन्नीस से चौबीस हज़ार।
कुछ क्राइटेरिया भी इस मेले के लिए जो रखा गया है?
नहीं नहीं, कोई भी आके यहाँ पर अपना रिज्यूम दे सकता है और कोई भी अप्लाई कर सकता है, रजिस्ट्रेशन करा सकता है।
इस तरीके की जो हरकतें हैं बढ़ावा देने के लिए, क्या ये चलती रहेंगी या फिर?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पहले भी हमने कई ऐसे रोजगार मेले लगाए और आगे भी ऐसे और मेले हम लगाते रहेंगे।
युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे?
युवाओं को मैं यही संदेश देना चाहता हूँ, अगर युवा हमारा मजबूत होगा तो हमारा देश भी मजबूत होता है। और ये हमारे लिए गर्व की बात है कि भारत एकमात्र एक ऐसा देश है जिसने पैंसठ।
चलिए रुक करेंगे अगली खबर की ओर। श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी दुधौला में विश्वकर्मा दिवस मनाया गया। इस अवसर पर यूनिवर्सिटी की तरफ से चार निजी कंपनियों के साथ एम ओ you sign किए गए। कार्यक्रम में पलवल विधायक दीपक मंगला, होडल विधायक जगदीश नायर, पृथला से निर्दलीय विधायक नैनपाल रावत ने भी लोगों को संबोधित किया। श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी के स्थापना दिवस कार्यक्रम बड़ी धूमधाम के साथ मनाया गया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का पलवल जिले को देश की पहली स्किल यूनिवर्सिटी देने के लिए आभार जताया। कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा ने इस अवसर पर बोलते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी के द्वारा अनपढ़ लोगों को भी हुनरमंद बनाया जा रहा है। यहाँ दो माह सर्टिफिकेट कोर्स से लेकर तीन साल की डिग्री प्रदान की जा रही है। यूनिवर्सिटी से पास आउट युवाओं को नौकरियों में पाँच प्रतिशत कोटा रखा गया है। आने वाले वर्षों में प्रतिवर्ष चार हजार युवा यहां से हुनरमंद होकर निकलेंगे तो किसी की नौकरी के मोहताज नहीं होंगे। अभी तक यूनिवर्सिटी कैंपस में भवन निर्माण कार्य पूरा नहीं होने के कारण गुरुग्राम, सोहना एवं पलवल में कक्षाएं लगाई जा रही हैं। अगले वर्ष कक्षाएं यूनिवर्सिटी कैंपस में लगेंगी, जिससे इस क्षेत्र में बुनियादी परिवर्तन देखा देखने को मिलेगा। देश की पहली स्किल यूनिवर्सिटी स्थापना दिवस के अवसर पर पृथला के विधायक एवं हरियाणा भंडारण निगम के चेयरमैन नैनपाल रावत ने अरबों रुपए की नब्बे एकड़ जमीन मुफ्त में देने वाले गांव के युवाओं को यूनिवर्सिटी कैंपस में नौकरी देने की वकालत करते हुए कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा से आग्रह एवं निवेदन के साथ कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री से मिलकर गांव के लिए लोगों की मांग को पूरा करने का आश्वासन दिया।
परसेंट की हमारी तय हुई। एक बच्चा इस गांव का नहीं लगा है। हमने अब भी विज्ञापन दिया है। अगर ऐसा ही रहा तो ये गांव एक महीने बाद अनशन और मरणासन करेगा, क्योंकि गांव के साथ में नब्बे एकड़ जमीन का धोखाधड़ी से लेने का छल किया है। एक बच्चा गांव का इसमें अपॉइंट नहीं हुआ है, शिक्षा ग्रहण नहीं कर रहा है। इसमें भाई भतीजावाद लगा हुआ है और उससे ये विद्यालय एक दिन पतन की ओर जाएगा, उन्नति नहीं करेगा। ये
अभी तो आपके गांव के लोग और सौ एकड़ जमीन देने के लिए तैयार हैं।
गलत है, वो है ही नहीं, है ही नहीं इतनी जमीन।
गांव के पास एक्स्ट्रा गांव के पास स्टेडियम की जमीन है जी, स्टेडियम बनना चाहिए, कुछ और बनना चाहिए।
स्टेडियम के लिए जमीन है और कोई जमीन नहीं है।
नहीं, किसी अच्छे प्रोजेक्ट की ही बात कर रहे हैं वो
ऑलरेडी अस्पताल है, मेडिकल।
अरे स्टेडियम के लिए कह तो रहे हैं, स्टेडियम के लिए स्टेडियम
कोई।
बच्चे युवा साथी नशे की तरफ जा रहे हैं, नशे की तरफ जा रहे हैं।
बनवाया जाए जिससे खेल में आगे आए।
कितनी जमीन है गांव के पास ऐसी देने के लिए?
सत्तर एकड़ जमीन है, सौ एकड़ नहीं, सत्तर एकड़ जमीन है और सत्तर एकड़ में एक विशाल स्टेडियम चाहते हैं जो एशियाई का वर्ल्ड का खेल यहाँ हो, दूधौला का नाम वर्ल्ड में हो।
सौ नहीं है।
और मैं देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करूंगा कि हरियाणा को जो यूनिवर्सिटी मिली है और सबसे पहले पलवल को मिली है, और इससे सबसे बड़ा लाभ मिलेगा आम व्यक्ति को। और सक्षम कैसे हो, पढ़ा लिखा आदमी है उसको कैसे सक्षम किया जाए। और पहली एक यूनिवर्सिटी इस तरह की है जिस तरह के कहते पढ़ाई वाले को सब डिग्री दें, अनपढ़ आदमी को जो सक्षम है, जो व्यक्ति काम करने में, उसको डिग्री देने का काम हमारी यूनिवर्सिटी काम करेगी। और दूसरा, और पाँच परसेंट किसी भी क्षेत्र में जो नौकरी होगी, जो इस यूनिवर्सिटी से मान्यता है और जो सर्टिफिकेट होगा उसको सबसे पहले पाँच परसेंट इसके नंबर मिलेंगे। और यूनिवर्सिटी आने वाले समय में जो कैंपस पूरा तैयार होगा तो हज़ारों बच्चे, चार हज़ार बच्चे हर साल यहाँ से निकलेंगे और देश और दुनिया में अपना डंका बजाने का काम करेंगे।
चलिए रुक करेंगे अगली खबर की ओर। नौवीं world strength lifting inline bench press championship दो हज़ार बाईस किर्गिस्तान में गोल्ड मेडल जीत कर आए विपिन बेनीवाल का सैकड़ों युवाओं ने मिलकर गांव अलालपुर में भव्य स्वागत किया। दिखाई दे रहा है नज़ारा पलवल के गांव अलालपुर में किर्गिस्तान में स्ट्रेंथ लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत को गोल्ड मेडल जीताकर लौटे विपिन बेनीवाल का भारी संख्या में युवाओं ने जोरदार स्वागत किया और खुली गाड़ी में बैठाकर सैकड़ों लोग गाड़ियों के काफिले के साथ उनके साथ चलते हुए नजर आए और इसी तरह से उनका भव्य स्वागत किया गया।
आज आपने अपने गांव अलावलपुर में कजाकिस्तान से स्टेट लिफ्टिंग खेलकर आए विपिन का भरपूर स्वागत किया है, तो क्या आपके साथी हैं या आपको कहीं से प्रेरणा मिली है या आपको लगा कि मेरे आस पड़ोस के मैं इनका स्वागत करूं?
देखिए, हमारे इलाके के लिए ही बड़े गर्व की बात है, इतना बड़ा मेडल हमारे एरिया में आया है। और दूसरा, हो सकता है भाई को देख के और बच्चे गेम के लिए प्रेरित हों, अच्छी लाइन पे चलें, फिट रहें। दूसरा, विपिन भाई हमारे बहुत पुराने दोस्त हैं, ठीक है, तो उन सब चीज़ों को देख के पुराने दोस्त भी हैं, इलाके का नाम भी बढ़ाया है, तो मुझे लगा कि उनका स्वागत करना चाहिए, तो इसलिए आज भाई को बुलाया है। भाई ने बड़ा कीमती समय निकाल के हमें टाइम दिया है।
आप खुद एक जिम के संचालक हैं, आपके साथी है विपिन जी, बताया जा रहा है कि काफ़ी लंबे अरसे से आपके साथ जिम में भी शेयर किया है, तो आपके साथी होने के नाते आपको कैसा आज आपको अनुभव हो रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
जी जी, बहुत बहुत गर्व की बात है, भाई इतना बड़ा मेडल लेके आया है। दूसरा, भाई के उंगली पकड़ के हम भी कोशिश करेंगे। तो
तमाम जो जिम के साथी हैं उनको आज अपनी ओर से क्या संदेश देना चाहेंगे?
बस यही संदेश देना चाहूँगा, अच्छे वर्कआउट करें, फिट रहें।
साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए BVM के ख़बर चौबीस के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।